Hi hello everyone, welcome and welcome back to my YouTube channel. मैं हूं harshika एंड यस, आज हम डिस्कस करने जा रहे हैं लास्ट थर्टी डेज़ की स्ट्रैटेजी। तो लास्ट थर्टी डेज़ में आपकी क्या स्ट्रैटेजी होनी चाहिए, कैसे आपको पढ़ना है, क्या करना है एंड सो सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट, क्या अभी भी पॉसिबल है? यस, अभी भी पॉसिबल है एग्ज़ाम को क्लियर करना, बट पॉसिबल कैसे है, स्ट्रैटेजी आपको कैसे बनानी है एंड सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ जो अब लास्ट के तीस दिन है, इसमें जो है वो दस से बारह घंटे की सिटिंग आपको चाहिए ही चाहिए अगर अभी तक आपने कुछ भी नहीं पढ़ा है तो। ठीक है, अभी आपकी स्ट्रैटेजी क्या होनी चाहिए, क्योंकि अभी लास्ट के जब एकदम, क्योंकि आज just thirty days, it's tenth and हमारे जो एग्ज़ाम है वो नेक्स्ट मंथ में है, ग्यारह मई से है, तो लाइक होता है ना कि हाँ बहुत बहुत ज़्यादा क्रूशियल टाइम है ये। अब यहाँ पे फोकस होना बिल्कुल जैसे होता नहीं है कि अब करो या मरो वाली सिचुएशन आ चुकी है। ठीक है, तो अभी भी पॉसिबल है एंड जो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो आपको मेंटली जो है वो हेल्दी रहना है, क्योंकि सबसे ज़्यादा जो केमिकल लोचा होता है वो अपने दिमाग में ही होता है कि होगा नहीं होगा, ये सब्जेक्ट नहीं हुआ, वो सब्जेक्ट नहीं हुआ, इस चैप्टर में ये चीज़ की प्रॉब्लम है, उसमें ये चीज़ की प्रॉब्लम है, एम सी क्यू नहीं किया, ये चैप्टर छूट गया, दिस दैट। किसी का भी हंड्रेड परसेंट कोई भी सिलेबस नहीं होता है, किसी का भी रैंकर्स की बात नहीं करती कर रही हूँ, वो करके आते होंगे, बट वैसे नॉर्मल स्टूडेंट की बात करूँ तो किसी का भी हंड्रेड परसेंट सिलेबस कंप्लीट नहीं होता एग्जाम तक, तो डोंट वरी अबाउट दैट. अगर आपने अस्सी परसेंट सिलेबस किया है तो अस्सी परसेंट पे भी कॉन्फिडेंट तो फील करिए। ट्वेंटी परसेंट हमारा क्या एटीट्यूड होता है ना कि एटी परसेंट आपने सिलेबस कंप्लीट किया है तो आपको एटी परसेंट की हैप्पीनेस आपके चेहरे पे नहीं दिखेगी, बट जो आपने ट्वेंटी परसेंट नहीं किया तो उसकी उदासी हमेशा आपके चेहरे पे बनी रहेगी कि यार वो ट्वेंटी परसेंट सिलेबस जो है वो छूट गया। बट अगर आप ये एटीट्यूड रखो कि यस मैंने एटी परसेंट सिलेबस किया एंड I am happy, तो वो उसका कॉन्फिडेंस एक अलग लेवल का हो जाता है। तो जो भी किया है, जैसा भी किया है, उसके लिए कॉन्फिडेंट रहिए कि हाँ हमने ये किया है एंड हमने इतने चैप्टर किए हैं, इतना हमें आता है। सो, अब लास्ट मंथ की स्ट्रैटेजी क्या होगी, जो जस्ट थर्टी डेज़ हैं, इसकी स्ट्रैटेजी क्या होगी जो कि बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है हमारे लिए। तो अभी क्या करना है, अभी हमको स्मार्ट स्टडी करनी है। स्मार्ट स्टडी स्टडी कैसे करनी है, लाइक जो भी सब्जेक्ट्स हैं, डी टी है, I D T है, एस सी एम पी है एंड इकोनॉमिक लॉ, या फिर जो भी ओपन बुक का आपने सब्जेक्ट ऑप्ट किया है जो भी है, तो अभी आपको पढ़ना कैसे है, लाइक जब हम जब हमारे पास तीन महीने का टाइम होता है, चार महीने का टाइम होता है, तो हम सारा सिलेबस एक बार लेंदी टाइप से करते हैं। बट अभी आपको ए बी सी एनालिसिस के अकॉर्डिंग चलना होगा, जो चीज़ें बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। लाइक अगर मैं डी टी की बात करूँ तो जैसे पी जी बी पी का चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, एंड अगर I D T की बात करूँ तो I D T में जैसे आपका एग्जाम्पशन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, रजिस्ट्रेशन का चैप्टर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो लाइक जो चीज़ें बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हैं, ठीक है, उसको बहुत ज़्यादा फोकस देना है, क्योंकि अभी आप क्या हंड्रेड परसेंट सिलेबस करके नहीं जा पाओगे, तो अभी आपको सेलेक्टिव स्टडी करनी है। यस एग्जैक्टली, आपको सेलेक्टिव स्टडी ही करनी है और सेलेक्टिव स्टडी के बेसिस पे आप एग्जाम को क्लियर करोगे। तो लाइक जैसे इकोनॉमिक लॉ का सब्जेक्ट है, इकोनॉमिक लॉ आपके लिए स्कोरिंग सब्जेक्ट है, अभी तक आपने कुछ नहीं किया तो जस्ट आप क्या करो, किसी भी टीचर का आपको यूट्यूब वीडियो ओपन करना है, क्योंकि वो ऐसा करते हैं कि एक एक घंटे में एक एक चैप्टर करा देते हैं। तो लाइक जैसे मैंने सी ए गौरव सर का देखा था, तो आप गौरव सर का वीडियो देखिए, जैसे कॉम्पिटिशन आई आई थिंक डेढ़ दो घंटे का एक चैप्टर है। अगर आप अपने से कंपटीशन करने बैठोगे तो आपको दो घंटे दो दिन लगेगा। तो अभी आपको स्मार्ट मूव करना है, उनका वीडियो ओपन करना है, कंपटीशन वो बताते जा रहे हैं। अब आपको क्या करना है, आपको अपनी बुक में देखते जाना है। लाइक आप खुद पढ़ रहे हो बट आपको नहीं पढ़ रहे हो, अगले की आप आवाज़ सुन रहे हो, ठीक है। तो ऐसे करते करते आपको कंपटीशन दो घंटे में ख़त्म कर लेना है। बट अगर यही टाइम आपके पास चार महीने का होता तो मैं ये कहती कि आप सेल्फ स्टडी करो, बट अभी स्मार्ट स्टडी करो, अभी आपको करना है एग्जाम एंड क्लियर करना है। तो बहुत ज़्यादा फोकस रहिए, मतलब जो चीज़ें इंपॉर्टेंट नहीं है उसमें टाइम वेस्ट करने का कोई भी मतलब नहीं बनता है, क्योंकि एक एक मिनट अब आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो गया। मैं ये नहीं कह रही हूँ कि खुद के साथ बहुत हार्श हो जाइए, खुद के साथ बहुत हार्श नहीं होना है, नहीं तो क्या होगा कि आपकी हेल्थ पे इशू आएगा एंड अगर हेल्थ पे इशू आएगा तो अल्टीमेटली आपके पास कुछ भी नहीं बचेगा, क्योंकि हेल्थ अगर ख़राब होती है तो फिर आप सेटिंग नहीं दे पाओगे, फिर कोई भी मतलब नहीं निकलेगा एग्जाम। तो खुद को हैप्पी रखिए, दिमाग को हमेशा बताते रहिए कि हाँ हम हमने पढ़ा है, हो जाएगा, हो जाएगा, हो जाएगा। ये चीज़ें जो है बहुत ज़्यादा मायने रखती है हमारे जीवन में, जो छोटी छोटी चीज़ें हैं वो करना बहुत इंपॉर्टेंट है। बट हम क्या करते हैं, इन चीज़ों को इग्नोर करते हैं कि हाँ ऐसा नहीं, but positive affirmation works a lot. So अभी आपको क्या करना है, स्मार्ट स्टडी करनी है। स्मार्ट स्टडी चाहे वो डी टी की हो, चाहे वो आई डी टी की हो, चाहे वो एस सी एम पी की हो, चाहे वो आपके ओपन बुक एग्जामिनेशन की हो। आप स्मार्ट जैसे लाइक ए बी सी एनालिसिस जो होते हैं, बहुत सारे जितने भी टीचर हमारे यूट्यूब में हैं जो ग्रुप टू के सब्जेक्ट्स ले रहे हैं, ऑलमोस्ट सब लोग अपने अपने सब्जेक्ट का ए बी सी एनालिसिस डालते हैं। तो वो और जो टीचर्स हैं वो पास्ट ईयर का ट्रेंड देख के कि पास्ट ईयर में पास्ट अटैम्प्ट में क्या क्वेश्चन आया था एंड उसके पहले क्या क्वेश्चन आया था, तो क्या प्रोबेबिलिटी है, तो मोर और लेस हंड्रेड परसेंट तो कोई भी श्योर नहीं बता सकता, बट मोर और लेस कि वो जो अपने सब्जेक्ट का ए बी सी एनालिसिस देते हैं वो काफ़ी सही देते हैं। तो अभी आपको क्या करना है कि आपको ए एंड बी कैटेगरी पे बहुत ज़्यादा फोकस करना है, जस्ट स्किप सी कैटेगरी जो उन्होंने, मैं ये नहीं कह रही हूँ कि सी कैटेगरी से क्वेश्चन आएंगे नहीं, कोई भी जो है वो अपने एस्टिमेशन पे, अपने बेस, अपने लाइक एक्सपीरियंस के बेस पे वो ए बी सी एनालिसिस जो है वो टीचर्स रिलीज़ करते हैं। तो लाइक ऐसा नहीं है कि सी सेक्शन से कभी आता नहीं है, बट क्योंकि अभी आपके पास टाइम बहुत कम है तो आपको ए एंड बी पे फोकस करना है ताकि आप मैक्सिमम मार्क्स जो है वो एग्जाम में स्कोर कर पाओ। तो अभी स्मार्ट मूव करो, आप पूरे सिलेबस के लिए अब नहीं जा सकते क्योंकि इट्स थर्टी डेज़, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि हाँ पूरा सिलेबस अभी आपको कंप्लीट हो जाएगा, बट हाँ आप ए बी कैटेगरी को अभी भी कंप्लीट कर सकते हैं एंड अगर आप फोकस के साथ रहिए तो बिल्कुल उसको कंप्लीट भी कर सकते हैं और उसका रिविज़न भी कर सकते हैं। बट और जो लाइक होता है ना कि कंडीशन ये है कि जो भी करिए आप स्मार्ट, लाइक अब आपको क्या करनी है ना कि खुद को कम आ, मतलब मेहनत देनी है एंड जो टीचर्स की हेल्प है एंड जो यूट्यूब वीडियोस की हेल्प है उसकी हेल्प बहुत ज़्यादा लेनी है ताकि आप जो है बहुत ही कम समय में जल्दी से अपना जो सिलेबस है वो लाइक कंप्लीट कर सको एंड उसका रिवीजन कर सकते हो। तो लास्ट में जो मोमेंट में ये है ना, तो इसमें आपको बिल्कुल भी डीमोटिवेटेड नहीं होना। सबसे ज़्यादा जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो डीमोटिवेशन की होती है, तो उसको बिल्कुल भी डीमोटिवेट नहीं होना है एंड अच्छे से लग के पढ़ाई करनी है। So thank you for watching this video. अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, वीडियो को लाइक कर लीजिएगा। Thank you.